वो है AIDS AIDS जो है ये Acquired Immuno Deficiency Syndrome जो है उसका abbreviation है AIDS जो है ये एक abbreviation है disease का Acquired Immuno Deficiency Syndrome मतलब ये कि AIDS एक ऐसी बीमारी है इस बीमारी में इंसान का जो immune system होता है वो कमजोर हो जाता है तो immune system का कमजोर हो जाना जो है उसे हम AIDS का नाम जो है वो देती है इस disease के बारे में background जो है वो जानने की कोशिश करेंगे एड्स जो है इस बीमारी का अगाज जो है वो कब हुआ कैसे हुआ ये बीमारी जो है वो किस वाइरस की वज़ा से जो है वो होती है तो ये सब चीज़ें जो है वो इस topic में हम जानने की कोशिश करेंगे तो अगर हम AIDS की अगर हम बात करें तो पता चलता है कि जो AIDS है ये जो disease थी AIDS it was first reported in 1980s 1980 में पहली बार इस disease को जो है वो डिसकवर किया गया इस disease को जो है वो patients के अंदर report किया गया अब वो जो patients कोन से थे that are young males The AIDS was first reported in 1980 is in young males having many symptoms such as pneumonia, vascular cancer, weight loss, fallen lymph nodes and loss of immune functions. तो पहली बार ये जो बीमारी है AIDS जिसकी हम बात कर रही हैं, 1980 में पहली बार ये बीमारी जो है वो कुछ young males में रिपोर्ट की गई. अब जो young males जिन में ये बीमारी रिपोर्ट की गई, उनमें बहुत सारी symptoms जो है वो देखी जा सकती थी. जैसे के वो severe pneumonia का जो है वो शिकार थे, उनमें blood cancer की अलामाद जो है वो नजर आ रही थी, weight loss जो है वो बहुत जल्दी जो है वो उनका हो रहा था, lymph nodes जो है वो उनके swollen हो चुके थे, और उनका जो immune system था, वो काफी हद तक जो अपने functions थे, उनको खतम कर चुका था. तो 1980 में, 1980 में, तकरीबन, तकरीबन 1980 में, यंग मेल्स में पहली बार AIDS को जो है वो discover किया गया, और उन्हें यंग मेल्स में कई तरह की different symptoms जो हैं, उनको report किया गया. अब ये जो सारे जो मेल्स थे, एक जब scientist ने, जब scientist ने research शुरू की, तो पता चला कि ये जितने भी यंग मेल्स थे, all these young males were homosexuals, ये सारे जो हैं, वो homosexuals थे, के जिन young males में इस बीमारी को पहली बार report किया गया, वो सारे के सारे जो young males थे, वो homosexuals थे, homosexuals का मतलब के वो homosexual कहती हैं, ऐसी condition जिसमें male, male के साथ जो है, वो sex करता है, sexual contact जो हैं, वो male और male के दर्मियान होता है, उसे हम कहते हैं, homosexuals, तो पता चला कि ये जो young males, जिनके अंदर पहली बार AIDS को report किया गया है, ये सारे के सारे जो young males थे, ये homosexuals थे, तो scientist का ये ख्याल था कि homosexuality की वज़ा से, ये बीमारी जो है वो एक male से दूसरे male में जो है वो transfer होती है, लेकिन बहुत जल्द ही scientist का ये जो concept था, ये गलत साबित हो गया, but soon the disease was discovered in non homosexual patients, लेकिन जल्द ही ये बीमारी ऐसे patients में भी discover होने लगी, जो के homosexual जो है वो नहीं थे, अब उनमें क्या reason थी, who were given blood, जिनको blood दिया गया था, ABO blood group system जो है वो हम पढ़ चुके हैं, जिसमें हम जानती हैं, कि एक blood जो है, donor से एक blood जो है recipient को किसी भी patient को एक शक्त से blood निकाल कर किसी भी दूसरे patient को जो है वो दिया जा सकता है, लेकिन उसके भी कुछ rules and regulations होते हैं, लेकिन माजी में ऐसे rules और regulations नहीं थे, नतीज़तन एक शक्त से blood निकाल कर जब दूसरे शक्त को दिया गया, तो उसमें भी ये बीमारी जो है वो पैदा हो गए, examination की गए, researches हुई तो पता चला कि जिन लोगों का blood दिया गया है, दरासल उन लोगों के blood में जो है एड्स, वाइरस, एड्स का बाइस बनने वाला जो वाइरस था, जो कि आगे हम पढ़ेंगे, वो वाइरस जो है वो मजूद था, लहाज़ा जब वो वाइरस containing blood जो है वो एड्स शक्स से निकाल कर दूसरे लोगों को दिया गया, पेशेंट्स को दिया गया, तो उनमें भी AIDS की बिमारी जो है वो सामने आना शुरू होगी, तो बहुत जल्द ही ऐसे ये बिमारी जो थी, non-homosexuals के अंदर बें डिस्कवर होना शुरू हुई, अब उसकी क्या वज़ा थी, पता चला कि उसकी वज़ा जो है वो wrong blood transfusion थी, कि जो blood transfer किया गया, उसमें उसको examine नहीं किया गया, उसमें पता नहीं लगाया गया, क्योंकि blood transfer करने से पहले blood test किया जाता है, इसमें हर चीज़ को check किया जाता है, सिरफ blood group को ही match नहीं किया जाता, इसके साथ-साथ जो है, blood के अंदर मजूद different viruses, different bacteria जो हैं, उनको भी examine किया जाता है, कि आया कि जो blood transfer किया जा रहा है, उसमें किसी किसम का कोई virus या bacteria जो है, वो मजूद ना हो, तो ये एक background जो है, वो history है, इस virus से मतलिक कि ये जो, इस बीमारी से मतलिक कि ये जो बीमारी है, AIDS, ये बीमारी पहली बार, 1980s में, young males के अंदर discover की गए, जिन में different symptoms, जो है, वो सामने आ रही थी, और ये सारे के सारे जो young males थे, ये homosexuals थे, लेकिन जल्द ही, ये बीमारी non-homosexuals में भी, जो है, वो discover होना शुरू हो गई, उसकी वज़ा, उनको wrong blood transfusion, जो है, वो डी गई थी, थोड़ा सा आगे चलते हैं, तो 1984 में, चन्द सालों बाद ही, 1984 में, इस बीमारी का bias बनने वाला, हर बीमारी, हर disease, जो है, वो किसी ना किसी causative agents की वज़ा से होती है, हर बीमारी की कोई ना कोई वज़ा होती है, तो जब इस चीज का पता लगाया गया, तो 1984 में, the causative agent was identified by researchers of Pusture Institute and National Institute of Health in USA. तो 1984 में, दो इंस्टिट्यूट्स, USA के एक इंस्टिट्यूट्स जिसका नाम National Institute of Health था, और France के एक इंस्टिट्यूट्स जिसका नाम था, Pusture Institute, इन दो इंस्टिट्यूट्स ने मिलकर, यहां के scientist ने मिलकर, जो है, वो इस बीमारी का बाइस बनने वाला, जो causative agent था, उसको identify कर लिया, तो 1980 में, इस disease को report किया गया, और 1984 में, इस disease का बाइस बनने वाला, जो causative agent था, उसको scientist ने जो है, वो identified कर लिया, और वो जो causative agent जिसको identify किया गया, 1986 में, उस causative agent, जो के basically एक वाइरस था, उसका नाम रखा गया, HIV वाइरस, कि ये बीमारी, इस बीमारी का बाइस बनने वाला, जो causative agent, जो के दरासल एक वाइरस था, 1986 में, उस वाइरस का नाम रखा गया, HIV वाइरस, human immunodeficiency वाइरस, कैसा वाइरस, जो इंसान के immune system को पमजोर कर देता है, उसे हम human immunodeficiency वाइरस का नाम जो है, वो देती है, अब ये जो वाइरस है, ये बीमारी का बाइस जो है, वो कैसे बनता है, दरासल HIV वाइरस, ये वाइरस जब इंसानी बाडी में दाखिल होता है, हूमन बाडी में दाखिल होता है, तो ये वाइरस हूमन बाडी में दाखिल होकर, खास किसम के हूमन सेल्स पर अटेक करता है, and that are T lymphocytes T lymphocytes HIV virus ये एक ऐसा वाइरस है जो इनसानी बाडी में दाखिल होकर ये खास किसम के सेल्स पर अटेक करता है जिने T lymphocytes का नाम दिया जाता है और T lymphocytes ये बाडी के वो सेल्स होते हैं जो immune system में बहुत आहम रोल प्ले करती है immune system में T lymphocytes बहुत ही आहम रोल प्ले करती हैं और जब ये वाइरस HIV virus जब ये बाडी में दाखिल होता है ये क्या करता है ये इन T lymphocytes को जो है वो किल करना शुरू कर देता है जिससे क्या होगा T lymphocytes की मिकदार बाडी में कम होना शुरू हो जाएगी और यू immune system में जो इनका रोल होगा वो क्या होना शुरू हो जाएगा वो कम होना शुरू हो जाएगा नतीज़तन immune system जो है वो कमज़ोर होता चला जाएगा और इस बिमारी को हम फिर क्या नाम देंगे that is known as AIDS recent कुछ researches की गई तो पता चला कि ये जो वाइरस है HIV वाइरस जो है ये monkeys के अंदर अगर इसको दाखिल किया जाए तो monkeys में ये अटेक करता है monkeys में भी अटेक करता है लेकिन और वहाँ पर अपनी तदाद बढ़ाता है लेकिन monkeys के अंदर ये disease कास नहीं करता इसका मतलब ये है कि HIV वाइरस जो है ये host specific है host specific है ये सिरफ ये जो वाइरस है ये सिरफ खास host में ही बिमारी पैदा कर सकता है ये हर host में बिमारी पैदा नहीं कर सकता तो HIV वाइरस जो है ये सिरफ इनसान में ही जो है वो बिमारी पैदा कर सकता है इसके रावा मंकीज या जो दूसरे एनिमल्स हैं अगर ये वाइरस उनकी बाडी में दाखिल हो भी जाता है वहाँ पर अपनी तदाद भी बढ़ाना शुरू कर देता है लेकिन ये उनमें डिजीज कास नहीं कर सकता तो इसका मतलब HIV वाइरस सिरफ इनसान में ही बिमारी पैदा कर सकता इसे लिए ये बेसिकली एक होस्ट सपैसिफिक जो है वो वाइरस है अब ये वाइरस जो है वो एक शक्स से दूसरे शक्स में ट्रांस्मिट कैसे होता है तो ये वाइरस जो है HIV वाइरस ये दरासल बहुत सारी चीजों के जरीए जो है वो ट्रांसफर हो सकता है from one person to another person during sexual contact जो है वो male to female younger female to male जो है ये एंटर हो सकता है wrong blood transfusion जो है अगर blood में जैसा के यहां पर non homosexuals में पहली बार देखा गया था कि अगर किसी शक्स के blood में ये वाइरस है और वो blood जो है वो किसी दूसरे शक्स को दिया जाता है तो वो भी इस विमारी का जो है वो शिकार हो जाता है और number three जो है वो breast feeding है mother feeding है इसके जरीए भी जो है ये वाइरस mother to baby जो है वो transfer हो सकता है 2001 में इसकी vaccine जो है वो बनाई गई पहली बार इस डीजी HIV वाइरस के खलाफ 2001 में एक vaccine तियार की गई जिसको पहली बार experiments के तोर पर South Africa में जो लोग थे उन पर पहली बार इस vaccine को जो है वो अजमाया गया लेकि ये जो disease थी ये जो vaccine थी ये इतनी ज्यादा कारामत जो है वो थाबित नहीं हो सकी लहाज़ा फिल हाल HIV वाइरस इस बीमारी के खलाफ proper vaccine जो है वो available नहीं है तो हमने बात की कि इस बीमारी का अगास कब हुआ इस बीमारी का causative agent कब discover हुआ उसका name कब जो है वो decide किया गया अब वोई जो वाइरस है ये transmit कैसे होता है और इसके खलाफ पहली बार vaccination के लिए experiment कब जो है वो किया गया थोड़ा सा इस बीमारी का बाइस बनने वाला जो वाइरस है जैसे हम HIV वाइरस कहती है इसका अगर हम body structure देखे इस वाइरस का तो इस वाइरस के center में हमें double RNA जो है वो देखने को मिलता है double RNA तो एक RNA ये मजूद है और एक RNA जो है वो ये मजूद है और आप जानते है RNA जो है genome भी कह सकती है nucleic acid भी कह सकती है जो कि किसी भी वाइरस का जो है वो first part होता है और इस genome के गिर्द इस RNA के गिर्द जो है वो बहुत सारी protein molecules की coating होती है जिसे हम capsid का नाम जो है वो देती है तो यहाँ पर ये जो है ये RNA जो है वो double RNA मजूद है single standard है दोनों और उन RNA उस genome के गिर्द जो है वो proteins का बना capsid जो है वो मजूद है और इस capsid में RNA के साथ कुछ खास किसम के enzymes भी मजूद है जो के आगे चलके हम पढ़ेंगे इनका life cycle में बड़ा आहम रोल होता है that is reverse transcriptase enzyme reverse transcriptase enzyme जो RNA को DNA में तब्दील करती है उसे reverse transcriptase enzyme जो है वो कहा जाता है इसके इलावा this capsid के गिर्द एक envelope मजूद होता है हमने पढ़ा था कि कुछ viruses ऐसे होती है जिनके गिर्ध envelope मजूद होता है उन्हें हम envelope viruses कहते है तो HIV जो है ये RNA envelope virus है इसमें RNA भी मजूद है और डबल RNA मजूद है और इसके गिर्द envelope जो है वो मजूद है तो तीसरी चीज़ envelope जो है वो यहां पर मजूद है और इस envelope के उपर खास किसम के receptors मजूद है जैसे बेक्टेरियो फेज वाइरस में टेल फाइबर्स मजूद है जो होस्ट के साथ attachment में help कर बिल्कुल इसी तरह यह जो HIV वाइरस है इसके envelope के उपर खास किसम के receptors मजूद होती है जिने हम spikes का नाम जो है वो देती है यह जो spikes हैं जो के basically खास किसम की गलाइको प्रोटीन्स होती है यह spikes यह गलाइको प्रोटीन्स इस वाइरस के जो envelope पर मजूद होती है यह spikes यह glycoprotein इस वाइरस को T lymphocyte cell के साथ attach होने में जो है वो help करती है जो कि हम आगे life cycle में जो है वो पड़ेंगे तो इस HIV वाइरस के structure में double RNA है और रिवस transcriptase enzyme है उस RNA के गिर्दे capsid है capsid के गिर्दे जो है वो envelope मजूद है और उस envelope के उपर receptors मजूद है जिने हम spikes केती हैं glycoproteins के बने होते हैं और यह spikes इस वाइरस को T lymphocyte cell के साथ attach होने में जो है वो help करती है